DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, चौपाल चर्चा कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सौरभ शर्मा। किसान भाइयों, चौपाल चर्चा कार्यक्रम आपका अपना कार्यक्रम है जिसमें हम गांव-गांव जाते हैं, चर्चा करते हैं सरकारी योजनाओं की, किस तरीके से हमारे किसान भाई योजनाओं का लाभ ले रहे हैं। आपको बता दें, इस वक्त हम मौजूद हैं हरियाणा के जिला करनाल के गांव रिंडल में, जिसका ब्लॉक पड़ता है कुंजपुरा। यहां पर हम जानेंगे किसान भाई किस तरीके से योजनाओं से लाभ की प्राप्ति कर रहे हैं। आइए चलते हैं चौपाल में। जैसे कि हमने आपको कहा था कि हम आपको चौपाल पर ले चलेंगे, हमारी जो चौपाल है वो सज चुकी है। जोरदार तालियों के साथ कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। आपको बता दें, इस वक्त हम मौजूद हैं हरियाणा के जिला करनाल के ब्लॉक कुंजपुरा के गांव रिंडल में। आज हम बात कर रहे हैं नैनो यूरिया के बारे में। हमारे बीच में डॉक्टर निरंजन जी इफको के अधिकारी मौजूद हैं। आइए जानते हैं नैनो यूरिया क्या है।
नैनो यूरिया नैनो तकनीकी पे आधारित इफको द्वारा निर्मित दुनिया का सबसे पहले नैनो खाद है, जो एक यूरिया के विकल्प के रूप में काम करेगा। जहां यूरिया का बोरा 45 किलो का है, वहां ये 500 एमएल का एक नैनो यूरिया उसके विकल्प के रूप में मौजूद है। ये जो यूरिया का जो प्रयोग होता है उसमें से 30% का हिस्सा पौधे या फसल ले पाती है, बाकी जो 70% का हिस्सा है वो या तो वायुमंडल में भाप बन के बन के उड़ जाएगा, या मिट्टी में जम जाएगा, उसको ख़राब करेगा, या हमारा जल, जल है भूमिगत जल में पानी के साथ मिलकर, इरिगेशन वाटर के साथ मिलकर नीचे चले जाएगा या और उसको हम पिएंगे। तो ये जो एनवायरनमेंट की जो दिक्कतें हैं यूरिया के प्रयोग से ज़्यादा प्रयोग से जो किसान है वो उसका जितना यूनिवर्सिटी के रिकमेंडेशन उससे ज़्यादा प्रयोग करता है। तो ये सारी जो दुष्परिणाम यूरिया के आ रहे थे उसको दूर करने के लिए इफको ने एक पहल की है और उसके विकल्प के रूप में नैनो यूरिया लाए, जो पौधों की पैदावार तो बढ़ाएगा, फसलों की पैदावार तो बढ़ाएगा और इसके विकल्प में काम करेगा। और दूसरा जो सब्सिडी का पैसा है देश का, वो काफ़ी उसमें बचत हो सकेगी।
हमारे बीच में किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की आज हम बात कर रहे हैं, नैनो यूरिया का इस्तेमाल करते हैं आप?
नैनो यूरिया का जो ये होता है ना जी, नैनो यूरिया एक जैसे पैंतालीस किलो कट्टा होता है तो उसकी विकल्प में निकाला गया है। नैनो यूरिया मतलब फसल को एक तो ग्रोथ में मतलब जो बढ़वार होती है, पैदावार में अच्छा ग्रोथ करता है। एक इससे मतलब जो पौधे का कच्चापन कम होता है, कच्चा कम होने के कारण से कीटनाशक की मतलब मतलब हमारे को कम यूज करनी पड़ती है इसमें। और जैसे वेजिटेबल है, वेजिटेबल में ये क्वालिटी पे बहुत उसका फायदेमंद करता है। जैसे मैंने खरबूजे में लगाया था दो हज़ार बीस में, मैंने उसमें सैंपल आया था मेरे पास, निरंजन जी ने मेरे को सैंपल दिया था, तो उसको मैंने यूज किया तो खरबूजे में खरबूजे की जो मिठास थी ना, वो बेहतर मिठास थी इसके अंदर, मतलब क्वालिटी जो थी मेरी उसको जैसे खरबूजे को बेचने के लिए जाता था तो पहले गाहक उसको मेरे को उसको पूछ करके उस किसान का भी खरबूजा आया है या नहीं आया है, तब वो मार्केट से खरबूजा खरीदता था।
तो नैनो यूरिया जो है उस वो लाभकारी है।
बिल्कुल नाप करिए जी।
किसान भाइयों को नैनो यूरिया जो है वो अपने खेत में इस्तेमाल करना चाहिए।
हाँ, तो फिर उसके बाद में हाँ जी, हाँ जी। जैसे मैंने फिर उसके बाद में वेजिटेबल में आलू में लगाया है, आलू की भी प्रोडक्शन पूरी आई है। और पिछली बार में मैंने उसमें मक्के के अंदर लगाया था। मक्के का जो दाना होता है, जैसे दाना उसका पकता है, टूसी तक पूरा दाना था जी। हाँ, नहीं तो बेहतर क्या होता है, कई बार ये टूसी होती है, आज उसके कम से कम आधा इंच तो खाली होती है, उसकी ऊपर तक दाना था।
उत्पादन अच्छा मिल रहा है और दाम कैसे मिल रहे हैं?
उत्पादन भी मिला है, दाम भी क्वालिटी भी एक बेहतर होती है। बाकी ये तो देखो जी, मार्केट तो क्वालिटी के ऊपर होती है, क्वालिटी जैसे बेहतर रहेगी दाम भी मिलेंगे।
क्वालिटी अच्छी होगी तो दाम भी अच्छे मिलेंगे। देखिए हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि नैनो यूरिया से उनको उत्पादन भी अच्छा मिला। जब उत्पादन अच्छा मिला तो कह रहे हैं कि उसकी जो क्वालिटी थी वो भी बेहतर हुई। जब बेहतर क्वालिटी होगी, उत्पादन अच्छा होगा तो हमारी आमदनी भी बढ़ेगी और साथ ही साथ दाम भी हमें अच्छे प्राप्त होंगे। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की आज हम चर्चा कर रहे हैं, नैनो यूरिया का आप अपने खेत में इस्तेमाल करते हैं?
हाँ, पिछले वर्ष मैंने इसका यूज गेहूं के अंदर किया था और एक एकड़ में मैंने इसका नैनो का यूज किया, एक एकड़ में मैंने इधर दूसरा कट्टे वाला यूज किया, तो दोनों किलो से कुल मिलाकर बराबर एवरेज गिरी अच्छी इसमें तो जो नैनो यूरिया जो है ना बहुत अच्छा साबित हुआ और मैंने इसका यूज किया है, बरतिया, लाभकारी है।
लाभकारी है।
नहीं
तो किसान भाइयों को संदेश देना चाहेंगे कि वो भी नैनो यूरिया का इस्तेमाल करें।
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं से भी कहूँगा भी नैनो यूरिया जो है ना बहुत बढ़िया चीज़ है, अच्छी चीज़ है और खेती के लिए भी और ज़मीन की जो जो अपने कीटाणु हैं उनको बचाएगा, क्योंकि ये पत्ते भी गिरता है, मिट्टी तक कीट बचते हैं, क्योंकि ये पृथ्वी पर नहीं गिरता, धरती पर नहीं गिरता, पौधे पर गिरता है।
मित्र मित्र कीट बचते हैं।
इसलिए नैनो यूरिया बहुत ही अच्छे लाभकारी है। मैं सभी किसान भाइयों से कहूँगा वे नैनो यूरिया का यूज करें और सभी इसका लाभ उठाएं।
देखिए हमारे किसान भाई का अन्य किसान भाइयों को एक संदेश है कि नैनो यूरिया जो है वो मिट्टी पर नहीं गिरेगा, वो पौध पर ही गिरेगा और पौधे की ही उससे बढ़वार होगी। जब पौधा अच्छा होगा तो आपकी उत्पादन भी अच्छा होगा, तो वो मिट्टी पर कोई प्रभाव नहीं देगा। नैनो यूरिया जो लाभकारी है, आप भी इसको अपने खेत में इस्तेमाल करें और इससे एक अच्छे लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। चौपाल चर्चा कार्यक्रम में वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जानेंगे नैनो यूरिया से और भी लाभ।
किसान भाइयों गांठ बांध लो, गांठ बांध लो, बात बहुत है काम की, समृद्धि के पैगाम की। मिट्टी के मिजाज को समझो, मिट्टी के हर राज को समझो, मिट्टी की तुम जांच कराओ, मुफ्त सॉइल हेल्थ कार्ड ले जाओ। कभी मुनासिब बीज लगाओ, सही किस्म की खाद ले आओ, जितनी जरूरी उतनी डालो, सही मात्रा खुद पहचानो, इसको अपना मंत्र बना लो, मिट्टी की सेहत को जानो। बात बहुत है काम की, कम लागत अधिक वरदान की। किसान भाइयों गांठ बांध लो।
आज ही मिट्टी की जांच कराएं, राज्य सरकार के कृषि अधिकारी से संपर्क करें और मुफ्त में सॉइल हेल्थ कार्ड पाएं। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा किसान हित में जारी।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है गांव रिंडल की चौपाल चर्चा से। आपको बता दें आज हम बात कर रहे हैं नैनो यूरिया के बारे में। हमारे बीच में कृषि विज्ञान केंद्र के विशेषज्ञ मौजूद हैं, आइए जानते हैं कृषि विज्ञान केंद्र नैनो यूरिया पर क्या काम कर रहा है।
देखिए, हमने जब डॉक्टर साहब से पहले अनुमति ली थी कि हम एक ऐसा परीक्षण करना चाह रहे हैं गेहूं के अंदर कि जो नैनो यूरिया जो आया है उसका हम अलग-अलग जो किस्में हैं गेहूं की और जो नवीनतम किस्में हैं उनका हम परीक्षण करना चाहेंगे। और जो जैसे यहाँ हमारे यहाँ गेहूं का संस्थान है, भारतीय गेहूं और जौ अनुसंधान संस्थान, उनकी तीन वैरायटी थी, 303, 222 और एक और अच्छी वैरायटी। उन तीनों का हमने तीन वैरायटी ऐसी थी जिनके ऊपर हमने नैनो यूरिया का स्प्रे किया और तीन वैरायटी को सेम डेट के ऊपर और उसी टाइम पे प्लांटिंग करके और तीन वैरायटी को हमने बिना ट्रीटमेंट के किया और तीन वैरायटी में इसका स्प्रे किया था। और फिर हमने उसके जो अलग अलग ऑब्जर्वेशंस हैं वो रिकॉर्ड किए थे ताकि ये पता लगाया जा सके कि ओवरऑल कितनी एफिकेसी यानी उस, उसकी कितनी क्षमता है या क्या वो जो बेसल डोज है, जैसे इफको इफको के संस्थान बता रहे हैं कि हम जो पूरा एक यूरिया का कट्टा था उसको हम रिप्लेस कर रहे हैं एक ढाई सौ एम एल की बोतल से, तो क्या वो प्रैक्टिकली किसान के खेत में ये पॉसिबल है? तो उसका परीक्षण के लिए हमने कृषि विज्ञान केंद्र में हमारे अध्यक्ष हैं डॉक्टर पंकज कुमार सरस्वत, उनसे अनुमति ली और हमारे जो संस्थान के निदेशक महोदय हैं डॉक्टर धीर सिंह, उनसे हमें ऑफिशियली पूछ के फिर हमने इस एक ट्रायल को तैयार किया था। जब हम उसके रिजल्ट आए तो उसमें ये पाया गया कि बेसल डोज जो है वो किसान को वही डालनी पड़ेगी, लेकिन आज एज ए बूस्टर डोज की तरह आप जो है नैनो यूरिया एक सफल तकनीक साबित हो रहा है। इसी में कार्य में आगे और बढ़ रहे हैं और उस किसानों को जागरूक किया जा रहा है।
देखिए, हमारे कृषि विज्ञान केंद्र भी किसानों को नैनो यूरिया के लिए जागरूक कर रहे हैं। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की आज हम चर्चा कर रहे हैं, नैनो यूरिया से आपने लाभ लिया है?
हाँ जी, हमने लाभ लिया था लहसुन में गिरने के लिए जी। जब मैंने नैनो यूरिया लहसुन में गिरा, बहुत अच्छा माल है, डंडी उसकी बढ़िया बनी जी। और तकरीबन मान ले कोई हम कीटनाशक का इतना सपरा नहीं कराया जी मैंने, बहुत अच्छा लगा क्योंकि यूरिया गट्टा मैंने तो मिला नहीं था सर। फिर जैसे मैं सोसाइटी में गया, बोले भाई आप इसको नैनो यूरिया को यूज करो, आपना बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। अच्छा फिर आगे भी रिजल्ट मिलेगा नहीं भाई, आगे भी लोगे आप।
तो आपको रिजल्ट अच्छा मिला, आगे भी, आगे भी आप नैनो यूरिया को अपने खेत में जो फसल है उसके लिए लेंगे, लाभकारी है।
हाँ जी, हाँ जी, मैं अच्छा मिल, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ लेंगे सर, हाँ जी, बहुत अच्छा है जी, हाँ जी।
देखिए, हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि नैनो यूरिया जो है बहुत अच्छा है, आगे भी वो नैनो यूरिया का इस्तेमाल करेंगे। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया क्या चर्चा चल रही है, आपने नैनो यूरिया से लाभ लिया है?
हाँ जी सर।
बताइए किस प्रकार से लिया है?
सर मैंने गन्ने में यूज़ किया था स्प्रे में। मेरे पास सात एकड़ के लगभग गन्ने की खेती है जी। मैंने उसमें तीन स्प्रे करे हैं लगभग। लोगों ने तो काफ़ी स्प्रे करे हैं, पर मेरा कुल मिला के अच्छा खड़ा गन्ना, बढ़िया है।
जब आप नैनो यूरिया का यूज नहीं कर रहे थे, आज नैनो यूरिया यूज कर रहे हैं, तो पहले की फसल की अगर बात करते हैं और अब की फसल की जो बात करते हैं तो बदलाव कितना महसूस कर रहे हैं नैनो यूरिया वाली फसल को लेकर?
लगभग सेम ही है जी, जैसे पहले था, कोई मतलब अच्छा ही खड़ा है, कुल मिला के मेरा गन्ना ठीक है लगभग।
नैनो यूरिया के जो हम बात करते हैं रिजल्ट की, उसके रिजल्ट ज्यादा बेहतर हैं।
हाँ जी अच्छे हैं। एक तो मैंने स्प्रे की टंकी में डाल दिया था, जैसे ट्रैक्टर से स्प्रे कराया था उसमें डाल दिया, सात एकड़ में सात बोतलें डाल दी थी और कुल मिला के रिजल्ट बहुत बढ़िया मिले हुए हैं।
देखिए हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि नैनो यूरिया का जब उन्होंने इस्तेमाल किया उसके जो रिजल्ट हैं उनको बहुत अच्छे मिले हैं। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की आज हम बात कर रहे हैं, जानकारी है नैनो यूरिया क्या है?
नैनो यूरिया सर इस बार मैंने लहसुन में पहली बार डाला हुआ, मेरी से दस बारह दिन हुए डाला, अब रिजल्ट कुछ आने लगा है, उसका रंग जो है ना काला होने लगा, इस बार पहली बार डाला है। हाँ जी,
उसके रिजल्ट बेहतर दिखाई दे रहे हैं।
दिखाई दिए हाँ इस बार स्प्रे, लेकिन मैंने स्प्रे के जरिए नहीं डाला वो, मैंने तो रेत में मिला के उसको बिखा बिखा रहा वैसे, जैसे खाद बोते हैं ना, रेत में उसको मिक्स करके और तब वो डाल लिया जी, छिंटा बस यही कर लो। हाँ जी।
देखिए हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि रेत में मिलाकर उन्होंने नैनो यूरिया को छींटा मारा है। हमारे बीच में इफको के अधिकारी मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जैसे कि उन्होंने लहसुन की फसल ली थी तो नैनो यूरिया जैसे वो बता रहे हैं कि उन्होंने रेत में मिला के डाला है, क्या वो सही तरीका है?
नैनो यूरिया का तो सिर्फ फोलिया स्प्रे के लिए ये प्रोडक्ट बना है। इसमें यदि छिट्टा लगाते हो तो गलत है, किसान वो अपने लेवल पे करता है, वो हम उसको रिकमेंड नहीं करते। इसका तो पत्तों पे छिड़काव होना है, सवा सौ लीटर पानी पाँच सौ एम एल नैनो की जो बोतल है वो इस्तेमाल होती है।
देखिए हमारे विशेषज्ञ ने बताया कि जो नैनो यूरिया है आपको अपनी फसल पर ही उसका इस्तेमाल करना है। आप उसको मिट्टी में मिला के छिड़काव करेंगे तो उससे आपको रिकमेंड नहीं करते। वो कहते हैं कि नैनो यूरिया जो बना है वो छिड़काव के लिए ही बना है। हमारे बीच में किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की बात चल रही है, नैनो यूरिया का आप यूज करते हैं, किस प्रकार से करते हैं,
हाँ जी हाँ सर, मैंने जीरी में इसका यूज़ करा था जी, तो जीरी के में स्प्रे करने से मतलब लंबा सफ़र चलता है इसका जी, मतलब रंग लंबा काला चलता है। जीरी पकने तक मतलब जीरी का पेड़ा तना बिल्कुल काला रहता है जी, और जीरी की बाल पूरी निरोगी आती है जी, ऊपर नीचे थोड़ी फुल धान होता है जी। पर
इसकी जानकारी कहां से मिली कि नैनो यूरिया भी मार्केट में आया हुआ है?
डॉक्टर जी निरंजन जी, डॉक्टर निरंजन जी थे।
तो जब से आप नैनो यूरिया को यूज कर रहे हैं तो आपके जो उत्पादन है उसमें देख रहे हैं कि वो उत्पादन अच्छा हुआ है?
मेरा उत्पादन बहुत ज़्यादा बढ़ा जी पहले से। मैंने पहली बार के जीरी में यूज़ करा जी, बहुत ही ज़्यादा उत्पादन हुआ, कम से कम दो दो तीन क्विंटल का जीरी का फर्क पड़ा जी।
आप जैसे कि आप अपने साथी किसानों को भी जागरूक करते हैं कि वो भी नैनो यूरिया यूज करें,
हाँ जी हाँ हाँ जी हाँ जी, सब अपने सब जितने भी अपने भाई हैं वहाँ सबको मैं ये यूरिया नैनो यूरिया कहने का कह रहा जी। सब
दाम भी अच्छे प्राप्त होते हैं जब उत्पादन अच्छा होता है।
क्वालिटी बढ़िया होगी तो दाम भी अच्छे मिलेंगे जी, क्वालिटी के साथ दाम है जी।
देखिए हमारे किसान भाई कह रहे हैं क्वालिटी अच्छी होगी तो दाम भी अवश्य अच्छे प्राप्त होंगे। तो बता रहे हैं कि नैनो यूरिया जो है वो लाभकारी है। चौपाल चर्चा कार्यक्रम में वक्त हो चुका है एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जानेंगे नैनो यूरिया से और भी लाभ।
अरे सुन तो।
मुझे क्या सुनाना चाहते हो? जो सुनाओ मेरी सौतन को।
किसको?
अरे वही तुम्हारा मोबाइल फोन जिससे सुबह शाम दिन रात चिपके रहते थे और कहते थे किसान कॉल सेंटर से बातें हो रही हैं। हुँ?
अच्छा ये बात है।
हाँ, क्यों, क्या हुआ? अब बात नहीं होती क्या?
अब तो झट से बात हो जाती है।
ऐसा क्या?
हाँ, अब तो ज्यादा लाइनें और खास तकनीक के कारण खेती के माहिरों से तुरंत बात हो जाती है। और अगर कभी लाइन व्यस्त हो तो अपनी समस्या फोन पर रिकॉर्ड करा दो, वहां से फोन आ जाता है और समस्या की हल का मैसेज भी आ जाता है। ये देखो आ गया।
अरे वाह, इसका मतलब इंतजार की घड़ी अब खत्म।
हाँ।
तभी मैं सोचूं कि आजकल मुझ पर इतना प्यार क्यों आ रहा है।
<laughs>
कृषि संबंधी समस्याओं का अपनी भाषा में तुरंत हल पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। किसानों का दोस्त, किसान कॉल सेंटर।
अरे वाह भैया, अकेले अकेले।
अरे तू भी ले, पर खाएगा कैसे?
मैं ऑर्गेनिक खेती की बात कर रहा रे बेटे, अकेले अकेले खेती कब तक करेगा?
मतलब?
गांव में 20-25 किसानों का समूह बना के पंजीकरण करवा ले, फिर सरकारी ट्रेनिंग भी मिलेगी और मुफ्त जैविक बीज खाद भी। फिर पीजीएस ऑर्गेनिक की सरकारी मोहर के साथ तेरी उपज आकर्षक पैक में पहुंचेगी बड़े बाजार तक।
अच्छा?
हाँ। अरे भाई कहाँ चल दिया?
सबको साथ लाने, आमदनी बढ़ाने।
तो किसान भाई समझ गए ना, साथ मिलकर ऑर्गेनिक खेती कीजिए, अपनी परंपरा को आगे बढ़ाइए, ज्यादा मुनाफा कमाइए।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है गांव रिंडल की चौपाल चर्चा से। आज हम बात कर रहे हैं नैनो यूरिया के बारे में। हमारे बीच में किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, क्या सवाल करना चाहते हैं?
जैसे कि नैनो यूरिया कहें कि दूसरे यूरिया ने धरती भी खा जाती है, अगर हम छोटी फसल पर स्प्रे उसका करेंगे ज़मीन फिर भी खाएगी उसको। क्यों? पौधा छोटा होता है, ज़मीन पर फिर भी गिरेगा, वो स्प्रे में भी गिरेगा।
देखिए हमारे किसान भाई का एक सवाल है कि नैनो यूरिया जो है अगर उसकी फसल पे अगर हम स्प्रे करते हैं तो वो जमीन पर भी गिरेगा। तो हमारे बीच में विशेषज्ञ मौजूद हैं, आइए जानते हैं।
किसान की जो बात है बिल्कुल शत प्रतिशत सही है। जब फसल छोटी होती है तो उस स्टे, स्टेज में पत्ते का फोलिएज इतना नहीं होता कि उसको पानी उसके पे डटे रहे और स्प्रे लायक हो। इसलिए हमने जो इसकी जो रिकमेंडेशन है वो 30 से 35 दिन के बाद, कोई फसल जैसे गेहूं की फसल होगी, 30 से 35 दिन के बाद जो यूरिया डलेगा उसके रिप्लेसमेंट इससे हो सकती है। इसमें बेसल डोज की रिप्लेसमेंट नहीं होती।
देखिए कितनी अच्छी जानकारी दी हमारे विशेषज्ञ ने, बताया कि बिजाई के 30 से 35 दिन के बाद ही आपको नैनो यूरिया का इस्तेमाल करना है। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की आज चर्चा चल रही है, ये बताइए कि नैनो यूरिया का इस्तेमाल करते हैं खेत में?
ना जी, करे नहीं जी।
अभी जैसे हमारे किसान भाइयों ने बताया नैनो यूरिया के फायदे और किस तरीके से वो अच्छी फसल ले रहे हैं, तो आप भी नैनो यूरिया का इस्तेमाल करेंगे?
करेंगे जी।
देखिए हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि अब तक तो वो नैनो यूरिया का प्रयोग नहीं कर रहे थे, पर वो भी अब नैनो यूरिया का प्रयोग करेंगे। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की आज चर्चा चल रही है, नैनो यूरिया का प्रयोग करते हैं अपने खेत में?
हाँ जी, कराया, एक दो बार कराया जी। पिछले साल गेहूँ पर कराया था जी, जीरे में तो मैंने नहीं कराया जी। मतलब गेहूँ का अच्छा रिजल्ट आया जी।
लाभकारी है?
हाँ जी, लाभकारी है जी। और इस बार भी मतलब गेहूँ में इसके इसमें डाल लूँगा।
देखिए हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि नैनो यूरिया जो है वो लाभकारी है। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। नैनो यूरिया का इस्तेमाल करते हैं?
कहते हैं।
पर किस प्रकार करते हैं?
स्प्रे में।
लाभ मिलता है?
बिल्कुल।
आपने देखा कि उत्पादन बड़ा हो या उसकी गुणवत्ता बड़ी हो?
इसका रिजल्ट सुआ ही है कट्टे से, कट्टे से ज़्यादा इसका रिजल्ट अच्छा है।
कट्टे से अच्छा रिजल्ट है, लाभकारी है।
हाँ हाँ जी,
किसान भाइयों को नैनो यूरिया का उपयोग करना चाहिए।
बिल्कुल।
देखिए हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि किसान भाइयों को नैनो यूरिया का उपयोग करना चाहिए। कि अगर हम बात करते हैं कट्टे की, कट्टे से अच्छा रिजल्ट जो है वो हमारे नैनो यूरिया का है। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया की आज चर्चा चल रही है, आपने नैनो यूरिया से लाभ लिया है?
हाँ लिया सर।
किस प्रकार से लिया आपने?
नैनो यूरिया हमने डाल लेना जो जी, जैसे दानेदार यूरिया डालते हैं तो उसका रिजल्ट लगभग 10-12 दिन का रहता है। नैनो यूरिया का जो हम स्प्रे करते हैं तो उसका 20 से 25 दिन तक हमारी फसल हरेपन पे रहती है। इससे हमें बहुत ज़्यादा लाभ और फ़ायदा नज़र आया जी। नैनो यूरिया से हमारी भूमि भी बचेगी, एनवायरनमेंट भी बचेगा, और जो यूरिया पे सरकार की जो सब्सिडी जा रही है वो भी बचेगी।
नैनो यूरिया लाभकारी है, देखिए हमारे
बहुत लाभकारी है सर। अपने देश का पैसा अपने देश में ही रहेगा। जो सब्सिडी है ये बाहर जाती है, जो खाद पे जो सब्सिडी मिल रही है वो बाहर जाती है। नैनो यूरिया यूज करने से हमारे देश का पैसा हमारे देश में ही रहेगा। ये जितना भी यूज करेंगे लाभकारी लाभकारी है।
देखिए, नैनो यूरिया जो है जितना भी हम यूज करेंगे उसका एक अच्छा लाभ है। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, ये नैनो यूरिया की आज हम चर्चा कर रहे हैं, आप नैनो यूरिया का उपयोग करते हैं?
नहीं जी,
जानकारी है कि नैनो यूरिया भी है मार्केट में?
नहीं जानकारी नहीं है जी।
अभी हमारे इफको के अधिकारी ने बताया, कृषि विज्ञान केंद्र के अधिकारी ने बताया, और साथ ही साथ हमारे जो किसान हैं आपके जो रिंडल गांव के, तो उन्होंने बताया कि किस तरीके से नैनो यूरिया का लाभ है। तो आप भी अब नैनो यूरिया का उपयोग करेंगे?
करेंगे जी, देखेंगे करके तो।
देखिए, हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि हम भी नैनो यूरिया के उपयोग करके देखें कि कितना लाभकारी है। हमारे बीच में और भी किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं। जी आप बताएं, नैनो यूरिया के उपयोग करते हैं?
हाँ करा हम लहसुन वगैरह था, ठीक था।
ठीक था, तो नैनो यूरिया लाभकारी है?
हाँ लाभकारी हाँ।
देखिए, हमारे किसान भाई कह रहे हैं कि लहसुन की फसल में उन्होंने नैनो यूरिया के उपयोग किया, उपयोग करके उनको एक अच्छे लाभ की प्राप्ति हुई है। आज आपको बता दें कि हम बात कर रहे हैं नैनो यूरिया के बारे में। हमारे बीच में किसान भाई मौजूद हैं, आइए जानते हैं कि वो नैनो यूरिया से संबंधित क्या सवाल करना चाहते हैं। जी आप बताएं।
मैंने गन्ने में स्प्रे करना था जी, वो टैंकर में घेर दी सब ये नैनो यूरिया, स्प्रे पंप खराब हो गया। क्या होती अभी को अधिकारी बताएगा क्या तीन घंटे बाद काम करेगा वो नैनो यूरिया, अगर नहीं करेगा। दूसरे दूसरा सवाल, तो जीरे में मना भाई मैं नैनो यूरिया डाला आप, वो, वो कहा होता जीरो पॉइंट चौदह डाल लेंगे, फिर मैंने धक्के से उस पर इस ये डलवाया नैनो यूरिया, उसका रिजल्ट नहीं आया। मैं झूठ नहीं बोल रहा बिल्कुल भी, ये रिजल्ट वो जब भाई तो पूछ लो आप, बिल्कुल रिजल्ट नहीं आया।
देखिए, हमारे किसान भाई के दो सवाल हैं। पहला सवाल कि उन्होंने नैनो यूरिया जब टैंक में डाला, स्प्रे मशीन उनकी खराब हो गई। तीन घंटे के बाद जब उन्होंने उस स्प्रे मशीन को ठीक करके उसको यूज करा फसल में, तो वो कह रहे हैं क्या उसका रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। दूसरा सवाल ये है कि जीरी की फसल में उनका नैनो यूरिया का जो रिजल्ट है वो नहीं आया। हमारे बीच में इफको के अधिकारी मौजूद हैं, आइए जानते हैं।
जैसा कि किसान का सवाल है, पहले तो मैं बताता हूँ, नैनो यूरिया का जब इस्तेमाल करो तो अलग उसका घोल बनाओ। जैसे आपने पाँच टंकी या छः टंकी करनी है तो छः टंकी छः गिलास पानी लो और उसमें अलग घोल बना के फिर हर टंकी के हिसाब से उसमें करो और उसको हिलाते रहो। जैसे किसान का उसने घोल तैयार कर लिया पूरी टंकी में और फिर उसके बाद तीन घंटे उसको छोड़ दिया, तो क्या है कि वो सेटल डाउन हो जाएगा, कोई भी सोल्यूट है तो यदि उसने हिलाया नहीं होगा उसको तो वो जब तक वो उसमें जाए पूरा मिक्सिंग नहीं होगा तो काम नहीं करेगा। तो उसके लिए उसको मिक्सिंग ज़रूरी है। और को
सर, जैसे तीन घंटे अगर नैनो यूरिया टैंक में रहा, उसके बाद उसको यूज कर रहे हैं, क्या वही काम करेगा नैनो यूरिया?
हाँ, काम तो वो करेगा क्योंकि पहले सॉल्यूशन है जो बोतल के अंदर वो भी सॉल्यूशन ही है ना, वो तो एक साल पुराना भी हो सकता है।
तो वो काम नहीं करने का तो उसका प्रश्न ही नहीं है।
और दूसरा जैसे उनका सवाल था कि उन्होंने जीरी की फसल में इस्तेमाल किया जो उनके भाई की फसल थी, पर उसका रिजल्ट जो है वो नहीं आया।
कई बार क्या होता है, किसान जब इस्तेमाल करता है तो या तो उस स्टेज पे करेगा जब उसकी, मैंने बताया था कि उसकी फोलिएज, उसकी जो पत्तियां हैं जब तक पूरी डेवलप नहीं होगी, जब स्प्रे का कोई फ़ायदा नहीं। यदि तीस से पैंतीस दिन तक से पहले उसने स्प्रे कर दिया तो उसकी जीरी या कोई फसल हो उसमें वो मतलब वो रिजल्ट नहीं आएगा। दूसरा कई डिपेंड होता है एनवायरनमेंट पे भी, या हवा का जो है, या सुबह शाम का भी इसमें काफ़ी वो रोल होता है, सुबह शाम। तो वो किसान की जो क्लाइमेटिक कंडीशन या उसका लोकल कंडीशन पे भी कई बार निर्भर करता है, क्योंकि किसान अपने हिसाब से करता है और वो टाइम नहीं बताता। वो हो सकता है दस दिन बाद उसने स्प्रे कर लिया हो तो वो काम नहीं करेगा, सीधी सी बात है।
देखिए कितनी अच्छी जानकारी दी। आप अपने पसंदीदा कार्यक्रम चौपाल चर्चा को अब आप DD Kisan के यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। टीवी पे दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन करें। आज के गांव रिंडल की चौपाल चर्चा से बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक नए गांव एक नए विषय के साथ। तब तक हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। आप देखते रहिए दूरदर्शन किसान। नमस्कार।